यूपी चुनाव में सिराथू विधानसभा सीट पर रोचक मुकाबला होने जा रहा है। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव के पांचवें चरण में सबसे हॉट सीट कौशाम्बी की सिराथू मानी जा रही है, जहां से डिप्टी सीएम keshav prasad maurya मैदान में हैं। ये सीट कभी बसपा का मजबूत गढ़ हुआ करती थी, लेकिन 2012 में keshav prasad maurya यहां से पहली बार कमल खिलाने में कामयाब रहे थे। इसके बाद से BJP का ही यहां पर कब्जा है। सिराथू में पांच साल में कराए गए विकास कार्य के दम पर केशव मौर्य के जीतने के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन जातीय समीकरण को देखते हुए सपा ने जिस तरह से pallavi patel को उतारा है, उससे मुकाबला दिलचस्प हो गया है। इसी सीट पर बसपा से मुंसब अली उस्मानी ताल ठोक रहे हैं। बता दें कि पल्लवी खुद को कौशाम्बी की बहू बताती हैं, क्योंकि उनके पति पंकज निरंजन इसी जिले के निवासी हैं। वहीं keshav prasad maurya की जन्मभूमि कौशाम्बी है। ऐसे में सिराथू का मुकाबला बहू बनाम बेटे का हो गया है। सिराथू सीट पर BJP और सपा दोनों की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है, जिसके चलते दोनों ही पार्टियां पूरा जोर लगा रही हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि sirathu विधानसभा सीट पर सपा प्रत्याशी के तौर पर चुनावी मैदान में उतरी pallavi patel केंद्रीय मंत्री anupriya patel की बड़ी बहन है। anupriya patel BJP के साथ गठबंधन कर चुनाव लड़ रही हैं, तो pallavi patel सपा के साथ है। pallavi patel के पक्ष में सपा प्रमुख akhilesh yadav और उनकी पत्नी dimple yadav से लेकर राज्यसभा सदस्य jaya bachchan तक प्रचार कर चुकी हैं। वहीं BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित पार्टी के तमाम दिग्गज नेताओं ने केशव प्रसाद के पक्ष में रैली की है।